mobile fund reward income, bike fund reward income, car fund reward income and house fund reward income आईए इन्हें विस्तार से समझते हैं दोस्तों यहाँ पर कोई भी income लेने के लिए आपको कोई लेग या कोई side maintenance करने के आफसता नहीं होती सारी income आपके business value पर depend करती है तो आईए इन्हें समझते हैं यहां एक रुपए बराबर एक बिद्नस फैलूम होता है तो चलिए इनको विस्तार से समझते हैं तो पहली इंकम है टीम सेल्स कमिर्शन दोस्तो जब आप किसी को डारेक्ट ड्रेफर करते हैं तब आपको पहले लेवल पे 40% यानि कि 2 सुरूम मिलता है और सकेंड लेवल पे 8% बिद्नस फैलूम यानि कि 40 पर मिलता है और तीसरे लेवल पे 4% बिद्नस फैलूम यानि कि 20 पर मिलता है और चौते लेवल से लेकरके 20 लेवल तक आपको 1% यानि कि 5 रुपए पर रेफरर मिलता है तो दोस्तों ये income unlimited होती है आप जितने रेफल करेंगे उतनी ज़्यादा income को मिलेगी Next income टीम performance bonus दोस्तों जब आप फस्ट लिवल पे 75,000 वेलों complete करते हैं तब आपको टीम के turnover का 1% इस्ट्रा super performance bonus के रूप मिलना सुरू हो जाता है Next income performance club bonus दोस्तों ये income महिने में 3 बार ले सकते हैं जिसकी timing period 1st day to 10th day of month and 2nd 11th to 20 day of month and 21st day to 31st day of month ये income लेने के लिए 10 दिन में अगर आप 10 decibel बनाते हैं तब company के 10 दिन के turnover का 1% जितने club achiever होते हैं उनके बीच में बराबर बांट दिया जाता है Next rank and royalty income दोस्तों जब आप 75,000 वेलों complete करते हैं तब आप bronze बन जाते हैं और gold rank पर आपको 1.5% royalty मिलती है इस प्रकार आप देख सकते हैं अलग-अलग level पर अलग-अलग rank rate area है जैसे platinum पर 1.75% and diamond बनने पर 2% and royal star बनने पर 1.5% and crown star बनने पर 1.25% and crown ambassador बनने पर 1% आपको royalty income मिलती है next income mobile reward fund दोस्तों जब आप gold rank अचीब करते हैं तब company अपने global turnover का 1% याने कि 15,000 रुपाय तक का mobile reward fund देती है bike reward fund दोस्तों जब आप platinum rank अचीब करते हैं तब company अपको अपने global turnover का 1% आपको आपको दोस्तों dated Gold Ciao वा गर पता